यवतमाल जिले के दिग्रस शहरवासी बीते कई दिनों से बिजली आपूर्ति की समस्या से बुरी तरह जूझ रहे हैं। स्थानीय महावितरण विभाग की लापरवाही से बिजली ग्राहकों का अधिकतर समय अंधेरे में व्यतीत हो रहा है। बिजली ग्राहकों का कहना है कि बकाया बिलों की वसूली महावितरण सख्ती से काम लेता है। ग्राहकों को बिजली बिल अदा करने में देरी होने पर बिजली कनेक्शन काट दिया जाता है। महावितरण विभाग के अभियंता न तो खुद की लापरवाह रवैये से बाज आ रहे और न ही दिग्रस महावितरण की बिगड़ैल कार्य प्रणाली में बदलाव का प्रयास कर रहे हैं। शहर में जब कभी छोटी लाइन में समस्या उपजती है तो बड़ी लाइन बंद कर दी जाती है। जब दिल में आता है महावितरण के कर्मचारी बिजली के लुका छिपी का मानो खेल खेलते हैं, जिस वजह से दिन में कई बार और रात में भी लगातार बिजली आने जाने का सिलसिला जारी रहता है। इन सारी समस्याओं से परेशान होकर जब बिजली ग्राहक महावितरण के कार्यालय में शिकायत दर्ज करने के लिए दिए गए नंबर पर संपर्क करते हैं, तब वहां कोई फोन तक नहीं उठाता। महावितरण अभियंता रितेश बोबड़े को जब हमने शुक्रवार को बिजली आपूर्ति की समस्याओं से अवगत कराने के लिए संपर्क करना चाहा, तब उन्होंने भी कॉल तक रिसीव नहीं किया। सिर्फ बिजली आपूर्ति में रुकावटों की ही समस्या नहीं, बल्कि शहर भर में फॉल्टी मीटरों की समस्या भी एक बड़ा मुद्दा है। बीते कुछ सालों से शहर भर के कई बिजली ग्राहक फॉल्टी मीटरों के फॉल्टी बिल चुका रहे हैं। बहरहाल दिग्रस महावितरण कार्यालय जल्द से जल्द बिजली आपूर्ति में जारी रुकावटों से लेकर अतिरिक्त बिल और फॉल्टी मीटरों से निजात दिलाए, ऐसी मांग शहर के बिजली ग्राहक कर रहे हैं। INBCN NEWS के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।